And as you said about the pesticides now, pesticides अभी एक लेवल तक फर्टिलाइजर्स, पेस्टिसाइड्स, ये सारी जो चीज़ें हैं ये भी सब्सिडाइज होती है
चलिए।
गवर्नमेंट से, तो इनपुट कॉस्ट भी सब्सिडाइज्ड है और सेलिंग प्राइस भी आपने उधर सेट कर दी है। इतना होने के बाद में आपको मर्सिडीज खरीदने मिलती है बीइंग अ फार्मर, अन्नदाता, और फिर भी आप आ जाते हो वापस रोने को।
चलो मैं इनपुट कॉस्ट की बात करता हूं क्योंकि अगेन 9 पीएम एंकर से फ्रेज यूज करते हैं, and I don't mean all 9 PM anchors, some really make an effort to get to the nucleus of the subject, some do not. आप इनपुट कॉस्ट की बात करो, ठीक है, करते हैं, स्वामीनाथन कमीशन की बात करते हैं, पर फिर आप input Swaminathan commission was a report that came out in 2005।
हाँ जी, पहले आप बता सकते हैं स्वामीनाथन कमीशन था क्या,
उन्होंने बहुत recommendations the mainly on MSP.
And who, um, ये, ये किसने बोला कि ये कमीशन बैठनी चाहिए, ये एक रीजन क्या था?
नहीं, ये काफी टाइम से एक डिस्कशन चल रही थी।
Okay
See, agriculture in India has been ever a sort of a work in progress, but ये 2005 की रिपोर्ट थी।
okay
अब मजेदार चीज ये है, सब उसमें फट से बोल रहे हैं आज, अरे इनपुट कॉस्ट के बारे में बात की थी, आप इनपुट कॉस्ट दीजिए। उसमें फैमिली लेबर का कॉस्ट होता है, सीड्स, फर्टिलाइजर्स, पेस्टिसाइड्स एक्सेट्रा का कॉस्ट होता है। मैं कहता हूं दीजिए, ठीक है, आपको इनपुट कॉस्ट कैलकुलेट करना है आप करिए, पर फिर आप सरकार की साइड का भी तो इनपुट कॉस्ट कैलकुलेट करिए। पंजाब सरकार या कोई भी राज्य सरकार पानी बिजली, चलो पंजाब सेंट्रिक बात करें, पानी और बिजली मुफ्त दे रही है किसानों को, उसको आप इनपुट कॉस्ट गिनिए सरकार की तरफ से।
ओके, और बिजली बहुत बड़ा कॉस्ट होता है।
बिजली is taking away 20% of Punjab's budget annually, and that is when the government of Punjab is in a debt of rupees 3.4 lakh crore.
okay, Wow.
Their budget is done on borrowings. Still, the farmers of Punjab are getting free electricity. Nevertheless, पानी बिजली हो गया, फर्टिलाइजर सब्सिडी, आपको पता है पिछले फिस्कल में सेंटर ने 2.5 लाख करोड़ केवल फर्टिलाइजर सब्सिडी पे खर्चा है, आप उसको भी डालिए इनपुट कॉस्ट में।
तो एक सेकेंड, ढाई लाख करोड़ का तो एमएसपी बाई होता है, राइट?
हाँ, तो उस मैग्नीट्यूड का फर्टिलाइजर सब्सिडी ऑल ओवर इंडिया।
और वही लेवल पे फर्टिलाइजर्स का सब्सिडी हो रहा है। तो ओके, हाँ, बट जो भी है,
हाँ, पर नहीं, लोग कहते हैं ना सरकार करना नहीं चाहती, और ये 5 गुना बड़ी है पिछले 6-7 सालों में fertiliser subsidy.
हाँ, so Modi government has only taken the steps.
Modi government has taken this step. You look at the seed subsidy, the government has done so much कि क्वालिटी ऑफ सीड्स जो किसान तक पहुंच रही है वो बेहतर हो। क्या वो इनपुट कॉस्ट नहीं है? फसल बीमा योजना, ये इन्होंने अपनी डिमांड में लिखा कि आप एक एग्रीकल्चरल लैंड को एक यूनिट डिक्लेयर करके उसकी इंश्योरेंस करें और इसी पे प्रीमियम भी सरकार भरी, इनके चार्टर में था डिमांड्स की किसानों की।
हम्म,
सरकार ने फसल बीमा योजना के तहत डेढ़ लाख करोड़ एज प्रीमियम रिलीज किया है। क्लेम्स कितने, नहीं, डेढ़ लाख करोड़ एज क्लेम रिलीज किया है, जबकि प्रीमियम जो लिया गया तीस हजार करोड़ का था। तो मतलब एक रुपए प्रीमियम के लिए पांच रुपए, one is to five worth of claims have been processed by this government under Fasal Bima Yojana.
और अब
मैं किसान मानधन स्कीम के बारे में बताता हूं। छोटा सा अमाउंट डालिए आप बैंक में, आपको साठ साल की उम्र के बाद एक पेंशन है। ये पेंशन की बात कर रहे हैं।
हम्म हम्म हम्म।
प्रधानमंत्री की सरकार ने हर एक वो स्टेप लिया जो किसानों के लिए बेनिफिशियल हो सकता है, और सिर्फ एक राज्य के नहीं, हर किसान के लिए।
ओके।
आपको पता है आज एफपीओ के लिए क्रेडिट इनेबलमेंट प्रोसेस है कि उनको एक फॉर्मल लोन मिल पाए, क्योंकि हमारे देश का किसान स्मॉल और मार्जिनल है, तो FPOs are very economical that way, economy of scale, ठीक है, उनके लिए ईज ऑफ क्रेडिट का ऑप्शन करा। तो आप ये देखिए, आप इनपुट कॉस्ट की बात कर रहे हैं, आप सब बात कर रहे हैं, आंदोलन जी भी बात कर रहे हैं, चलिए लगाते हैं input cost. Fertiliser subsidy minus करने के लिए राजी होगा कोई?
हम्म हम्म हम्म।
सीड सब्सिडी माइनस करने के लिए राजी होगा? इंश्योरेंस, पेंशन
पर इंश्योरेंस की आपने जो बात कही वो तो कह रहे कि गवर्नमेंट ही उसका प्रीमियम भी भरे, तो प्रीमियम भी गवर्नमेंट भर रही है और वो क्लेम भी खुद सेट है।
और क्लेम वो उनके पास, क्लेम भी गवर्नमेंट प्रोसेस करे। How is it fair?
But insurance तो वैसे वर्क, मतलब एक सेंसिबल चीज़ है, इंश्योरेंस ऐसे वर्क ही नहीं करता है।
Let's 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 find एक और disclaimer, pretty late into the podcast, यहाँ रैशनैलिटी से हम बहुत आगे आ गए हैं, ठीक है।
नहीं, बट जिधर भी बची कुची हो सकती थी तो उसको बीमा।
अब अभी तो वो कह रहे हैं डब्ल्यूटीओ से बाहर निकली। आज सुबह की इनकी डिमांड क्या है? डब्ल्यूटीओ से बाहर चलिए, because WTO is against subsidies given to the farmers by the Indian government.
hmm.
Yet this government has taken a stance in the WTO that no, we are going to support our farmers and farmers across India. अगर कोई देखना चाहता है, अभी राहुल गांधी मेघालय गए थे, वहां पर पाइनएप्पल्स की बात कर रहे थे, मैं अपने घर लेकर जाऊंगा ये वो।
हाँ।
आपको पता है नॉर्थ ईस्ट से हॉर्टिकल्चर एक्सपोर्ट का क्वांटम कितना बढ़ा पिछले दस साल में? वो किसान नहीं है। सिक्किम में ऑर्गेनिक फार्मिंग का आप वो देखिए पेनिट्रेशन, किसान नहीं है वहां। ये कहां से एक नैरेटिव बन गया कि ये सरकार इन किसानों के लिए कुछ करना नहीं चाहती, जबकि देश भर में हर किसान के लिए कुछ ना कुछ किया जा रहा है। आप किसान समृद्धि स्कीम देखिए, हर साल छह हजार रुपए जाते हैं किसान के खाते में,
ओके, बट छः हजार per year.
जा per year in three different installments, which again is very significant amount for a farmer when it comes to input costs.
Okay.
And the farmers have supported this.
Okay.
So the government has done everything. आप ऐसे दिखा रहे हैं अरे सरकार तो कुछ कर नहीं रही, सरकार हमारी बात नहीं सुनी। आपकी ये शंभू बॉर्डर के पूरी घटना के बाद सरकार कह रही है आप आइए पांचवी बार हमारे साथ बैठिए। पिछले रविवार सरकार कह रही है हम आपको सपोर्ट करेंगे, आपको कुछ नहीं करना। तो at some point people need to ask कि ये जो एक इम्पास है, एक डेडलॉक बनाया जा रहा है, इसमें फायदा किसका है? और इसमें फायदा एक ही लॉबी का है, जो है कमीशन एजेंट लॉबी।